Hello student, welcome to our channel CS Engineering Gyan. आज से हम लोग database के ट्यूटोरियल स्टार्ट कर रहे हैं क्योंकि बच्चों की बहुत सारी डिमांड आई थी, तो उससे हम लोग नया सब्जेक्ट आज से स्टार्ट कर रहे हैं जो रहेगा आपका database कॉन्सेप्ट। इसमें database से रिलेटेड आपके सारे कॉन्सेप्ट रहेंगे, DBMS, RDBMS एंड उसके अलावा एसक्यूएल, नो एसक्यूएल, सब कुछ हम लोग इसमें देखेंगे। तो आज का जो टॉपिक रहेगा उसमें हम लोग इंट्रोडक्शन देखेंगे DBMS, database management system, या इंट्रोडक्शन आप बोल सकते हैं database. database का इंट्रोडक्शन हम लोग देखेंगे, कैसे database वर्क करता है, क्या होता है database एक्चुअल में, आ, कैसे आप रिप्रेजेंट करते हैं database को, वो सारे कंडीशन हम लोग इसमें देखेंगे। तो सबसे पहले है introduction to DBMS की अगर हम बात करते हैं तो DBMS इसकी फुल फॉर्म होती है आपकी database management system, database management and system. So simple अगर आप DBMS की बात करें तो पहले थोड़ा सा मैं आपको एक्सप्लेन कर दूं यहाँ पर। DBMS की अगर हम लोग बात करते हैं, ये आपके फोर वर्ड से मिलके बना हुआ है। अगर प्रॉपर देखें तो ये डेटा है, देन बेस है, एंड इसके बाद आप बोल सकते हैं मैनेजमेंट, एंड इसके बाद आता है आपका सिस्टम। अब अगर आप इंडिविजुअली इनको देखें सो डेटा, देखिए सबसे पहले आप डेटा को समझिए, डेटा एक्चुअल में होता क्या है। डेटा होता है आपका raw fact and figure, fact and figure that give information. कोई भी ऐसी चीज जो आपको इंफॉर्मेशन दे रही है वो आपका डेटा कहलाता है। जैसे अगर मैं किसी स्टूडेंट के नेम की बात करूं, मैंने यहां पर लिखा कैलाश, तो आपके एकदम से दिमाग के अंदर आया होगा कि ये तो किसी का नाम मुझे लग रहा है। या मैं अगर यहाँ पर कुछ कंडीशन हम लोग लिख देते हैं, सेकंड कुछ मैं राम लिखूं, वो भी आपको समझ में आ रहा है कि ये क्या है, एक डेटा है जो रिप्रेजेंट कर रहा है यूजर का एज अ नेम। तो ये क्या होते हैं, ये डेटा होते हैं। जो डेटा का मीनिंग है, जो मीनिंगफुल इंफॉर्मेशन आपको दे रहा है वो आपका डेटा होता है। इसके बाद आता है next condition is base. Base का मीनिंग होता है इस डेटा को रिप्रेजेंट जो कर रहा है। जैसे आपने यहाँ पर लिखा इन सभी डेटा को रिप्रेजेंट करेगा आपका नेम। ऐसे ही आपने लिखा यहाँ पर टू थ्री फोर, और इसके बाद इन सबको रिप्रेजेंट करने के लिए आपने यहाँ पर लिख दिया रोल नंबर। रोल नंबर आप इसी फॉर्मेट में होते हैं। तो ये क्या है, ये आपने एक बेस बना दिया जो इस डेटा को क्या कर रहा है, रिप्रेजेंट कर रहा है, तो इसे बोलते हैं बेस। एंड इसके बाद आता है मैनेजमेंट सिस्टम। मैनेजमेंट सिस्टम का मीनिंग क्या होता है, इस डेटा को मैनेज करके रखना। आप इसे एक टेबल की फॉर्म में रख लीजिए। आपने यहाँ पर टेबल बनाई एंड यहाँ पर नेम लिख दिया एंड यहाँ पर रोल नंबर लिखा और यहाँ पर आपने कंडीशन लिख दी। ऐसी आप फ्लो चार्ट बना रहे हैं या ई आर डायग्राम, इसमें मेन होते हैं आपके ई आर डायग्राम। आपने यहाँ पर लिखा स्टूडेंट एंड इसके डिफरेंट एट्रीब्यूट को आपने यहाँ पर डिफाइन कर दिया कि ये नेम है, इस रोल नंबर, ब्रांच, तो आप डायग्राम बना के उसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो यही आपका मैनेजमेंट सिस्टम होता है। तो सारा मिलता है तब आपका database management system होता है, यानी डेटा को मैनेज करने का तरीका जो होता है वो ही आपका क्या होता है, DBMS होता है, database management system. अब हम इसकी थोड़ा सा कुछ आ, आपके डेफिनेशन देखेंगे।
So database management system is a collection of inter related data. देखिए डेटा आपका इंटर रिलेटेड रहेगा, डेटा का meaning means raw fact and figure and a set of program to access those data. And program का सेट होता है जिसके थ्रू ये डेटा जो होता है आपका एक्सेस किया जाता है। सिंपल डेटा मैनेजमेंट सिस्टम क्या होता है, इंटर रिलेटेड डेटा का कलेक्शन होता है जो एक प्रोग्राम के थ्रू डायरेक्टली एक्सेस होता है। अब ये डिफाइन कर सकते हैं। दूसरा, DBMS database management system is used to organize the data in the form of table, schema, view and report. Means आप फाइल बना के भी स्टोर कर सकते हैं डेटा को, टेबल की फॉर्म में भी, स्कीमा आप बनाना है, व्यू फॉर्मेट में आपको दिखाना है डेटा को, तो उस फॉर्मेट में भी आप database को डिफाइन कर सकते हैं। सो सिंपल डेटा को ऑर्गेनाइज करने का तरीका जो होता है वो आपका कहलाता है database management system. नेक्स्ट है the primary goal of DBMS is to provide a way to store and retrieve database information and it both convenient and efficient way. Means आपका जो डेटा है उसको एक इफेक्टिव वे में आपको एफिशिएंट वे में स्टोर करना एंड रिट्रीव करने का तरीका जो बताता है वो आपका बताता है DBMS. ये भी आपका एक पॉइंट हो सकता है। Next, database management system is a combination of two word. Mainly इसको टू वर्ड में हम लोग डिफाइन करते हैं, database प्लस मैनेजमेंट सिस्टम, तब आपका DBMS क्रिएट होता है, database management system क्रिएट होता है। database मीन डेटा को रिप्रेजेंट करने का तरीका एंड मैनेज करके उसे रखना, वो कहलाता है आपका database management system. Database is a collection of related information, related information का कलेक्शन होता है store, so that it is available to many user for different purpose. एक जगह पे आपने स्टोर करके रख दिया, कोई भी यूजर डिफरेंट डिफरेंट पर्पस के लिए उस database को क्या करता है, यूज कर रहा है, वही आपका database का वर्क है। Database management system is a collection of program that enable user to create and maintain the database. Means database management system क्या होता है, कलेक्शन ऑफ प्रोग्राम होते हैं, बहुत सारे प्रोग्राम का कलेक्ट या बहुत सारे डेटा का कलेक्ट हो करके आप रखते हैं जिसके थ्रू आप मेंटेन कर सकते हैं अपने पूरे database को। तो ये आपका database के कुछ पॉइंट हैं। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट की अगर हम बात करते हैं, सो देखिए अब जो है इंपॉर्टेंट पार्ट ये होता है कि DBMS आपका एक इंटरफेस भी प्रोवाइड करता है एप्लीकेशन प्रोग्राम और Operating System के बीच में। DBMS जो है एक इंटरफेस का काम करता है एप्लीकेशन प्रोग्राम और Operating System के बीच में। कोई भी इंफॉर्मेशन एप्लीकेशन प्रोग्राम के थ्रू आपको database में स्टोर करनी है तो DBMS के थ्रू पहले Operating System के पास जाएगा, Operating System उसको मैनेज करेगा, देन आपका database में वो स्टोर होगा। सेम आपको कोई वैल्यू एप्लीकेशन प्रोग्राम के थ्रू एक्सेस करनी है तो पहले DBMS के थ्रू वो Operating System में मैनेज करेगा, देन आपका वो एक्सेस होगा DBMS के through. So DBMS can also be defined as an interface between the application program and the operating system to access and manipulate that database. Database को मैनिपुलेट करना है, एक्सेस करना है, स्टोर करना है, जो भी ऑपरेशन आपको परफॉर्म करना है वो आप DBMS से करेंगे, बट ये इंटरफेस प्रोवाइड करेगा आपका application program and operating system के बीच में इंटरफेस का काम करेगा। यानी कोई भी इंफॉर्मेशन आपको सेंड करनी है database में तो पहले वो Operating System के पास जाएगा, देन आपका एक्सेस होगा। सेम आपका वो इंटरफेस का काम, DBMS जो है एक इंटरफेस का काम कर रहा है आपका एप्लीकेशन प्रोग्राम और Operating System के बीच में।
नेक्स्ट है आपका database management system is a software which is use to manage the database. Database management system एक सॉफ्टवेयर है जिसके थ्रू आप database को क्या करते हैं, मैनेज करते हैं, डेटा को मैनेज करते हैं, सिंपल। सो, इसमें आपके फॉर एग्जांपल माई सीक्वल के थ्रू आप कर सकते हैं, ओरेकल के थ्रू कर सकते हैं। इसके अलावा नो सीक्वल होता है आपका, are the very popular commercial database which is use in different application. Different different application में आपको डेटा स्टोर करना है। जैसे मान लीजिए आपने बैंक में आप गए, बैंक में आपकी कंप्लीट डिटेल है, आपका नेम है, अकाउंट नंबर है, आपका फोन नंबर है, वो डिटेल कहाँ स्टोर होती है, वो बैंक के database में स्टोर होती है। तो वही database जो आप क्रिएट करते हैं वो इसके थ्रू ही आपका क्रिएट होता है। ये पूरा प्रोसेस उसी database का है कि वो कैसे क्रिएट होगा। सो पॉपुलर जो database आजकल आपके चलते हैं वो माई सीक्वल है, ओरेकल है। इसके अलावा जो पॉपुलर है आपका नो सीक्वल बेस होता है, और उसको आप बोलते हैं no SQL. No SQL format होता है आपका, जो लेटेस्ट आपका database अभी यूज हो रहा है, क्योंकि वो स्ट्रक्चर पे बेस नहीं होता है, विदाउट स्ट्रक्चर आप उसको एक्सेस कर सकते हैं। तो ये सारा प्रोसेस था आपका डेटाबेसेस का। सो database आपका सिंपल क्या होता है, डेटा को रिप्रेजेंट करना एंड उसे मैनेज करके रखना, वही कहलाता है आपका DBMS. और DBMS आपका हर जगह पे यूज होता है। database आपका कहीं भी एक छोटी सी कंपनी आप ओपन कर रहे हैं तो वहां पर भी आपको अपने एम्प्लॉय का डेटा स्टोर करके रखना पड़ता है। इसके अलावा बैंक में जाते हैं तो बैंक में भी आपका स्टोर होता है। कॉलेज में है, कॉलेज में स्टूडेंट की कंप्लीट इंफॉर्मेशन database में मैनेज होती है। तो वो सारा प्रोसेस आपका होता है database management system. तो ये सिंपल इंट्रोडक्शन था database का। नेक्स्ट ट्यूटोरियल में हम लोग देखेंगे इसके कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ DBMS, DBMS के कैरेक्टरिस्टिक क्या होते हैं। Thank you student.